हाय एवरीवन, मैं हूँ आरती और स्वागत है आपका Swad recipes में। तो आज हम बनाने वाले हैं पंजाबी स्टाइल राजमा करी मसाला। तो राजमा करी मसाला बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आधा कप राजमा रात को ही भिगा दिया था और यहाँ पर आप देख सकते हो रात भर में हमारा राजमा बहुत ही अच्छे से भीग चुका है। अब हमें भिगाया हुआ राजमा पानी के साथ ही डाल देना है प्रेशर कुकर में। और प्रेशर कुकर में राजमा डालने के बाद राजमे में हमें और एक कप पानी डाल देना है और उसके बाद इसमें हम डालेंगे एक तेज़पान, एक मसाला इलायची, दो टुकड़े दालचीनी के और चार इसमें हम लौंग डालेंगे और उसके बाद डाल देंगे चार से पाँच ब्लैक पेपर और बाद में इसमें डाल देना है हमें आधा चम्मच नमक। इन सारी चीज़ों को अब हमें पानी में अच्छे से मिक्स करना है और बाद में प्रेशर कुकर को बंद करना है और लो फ्लेम पर बस इसकी हमें एक सीटी निकलवानी है। और बाद में हमें गैस के ऊपर एक कढ़ाई रखनी है और कढ़ाई में डालना है एक चम्मच ऑयल। और ये ऑयल थोड़ा सा गर्म हो जाने के बाद इस ऑयल में हमें डाल देना है एक कटा हुआ प्याज और उसके बाद एक छोटा सा कटा हुआ टोमेटो डाल देना है। और बाद में इसमें हमें डाल देना है 10 से 15 लहसुन की कलियाँ और दो छोटे टुकड़े इसमें हम अदरक के डाल देंगे। और इन सारे मसालों में हमें अब थोड़ा सा नमक डालना है और नमक के साथ इन सारे मसालों को हमें ऑयल में अच्छे से मिक्स करना है। और ये हमें मसाले एकदम सॉफ्ट होने तक इस ऑयल में भून लेना है। तो यहाँ पर मैंने मसालों को तीन से चार मिनट तक भून लिया है और मसाले हमारे सॉफ्ट बन चुके हैं। तो इन मसालों को हमें एक प्लेट में निकाल कर ठंडा करना है और जब हमारे मसाले ठंडे हो जाए तब हमें इन मसालों को ग्राइंडर में डाल देना है और इन मसालों में हमें थोड़ा सा पानी डालकर एकदम स्मूथ ग्राइंड कर लेना है। तो यहाँ पर मैंने मसालों को ग्राइंड कर लिया है और आप देख सकते हो मसाला हमारा एकदम स्मूथ मैंने ग्राइंड कर लिया है। तो इस मसालों को अब हमें ऑयल में तल लेना है। उसके लिए गैस के ऊपर मैंने कढ़ाई रख दी है और कढ़ाई में डाल देना है चार से पाँच चम्मच ऑयल। और ऑयल गर्म होने के बाद इस ऑयल में हमें डाल देना है हमारा ग्राइंड किया हुआ मसाला। अब हमें इस मसाले को ऑयल में अच्छे से मिक्स करना है और मिक्स करने के बाद हमें ये मसाला जब तक तलना है जब तक कि ये मसाला खुद से ऑयल छोड़ता नहीं है। तो यहाँ पर मैंने मसाले को तीन से चार मिनट तक तल लिया है और आप देख सकते हो मसाले ने अच्छे से ऑयल छोड़ दिया है। तो इस मसाले में हमें डाल देना है एक चम्मच धनिया पाउडर और उसके बाद इसमें हमें डाल देना है डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर और उसके बाद आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और पाव चम्मच हल्दी डालना है। और उसके बाद सारे मसाले को हमें अच्छे से ऑयल में मिक्स करना है और आधे मिनट तक मसालों को तलना है।
आधे मिनट के बाद हमें इन मसाले में थोड़ा सा पानी डालना है। पानी डालने से हमारे मसाले अच्छे से फूल जाते हैं और फूलने के बाद हमारा मसाला एकदम स्मूथ बन जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हो। अब हमें इस मसाले को आधे मिनट तक ऐसे ही छोड़ देना है। और यहाँ पर मैंने प्रेशर कुकर की एक सीटी निकाली है और उसके बाद हमारा प्रेशर कुकर थोड़ा सा ठंडा हो गया है। और यहाँ पर आप देख सकते हो एक ही सीटी में हमारा राजमा बहुत ही अच्छे से पक जाता है। उंगलियों से दबाने से हमारा राजमा आसानी से टूट भी जाता है, यहाँ पर आप देख सकते हो। और यहाँ पर हमारे मसाले को आधा मिनट हो गया है तो इस मसाले में हमें डाल देना है हमारा उबला हुआ राजमा। पानी के साथ हमें राजमे को मसाले में डाल देना है। उसके बाद राजमा मसाले में हमें अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद आप देख सकते हो हमारे राजमे की ग्रेवी एकदम थिक है, पर यहाँ पर हम राजमे को इस ग्रेवी में और पाँच मिनट तक पकाने वाले हैं, इसीलिए हमें इस ग्रेवी में और थोड़ा सा पानी डालना है। उसके बाद पाव चम्मच नमक डालना है। हमने राजमा बॉईल करते समय नमक डाला था, इसीलिए यहाँ पर हमने कम नमक यूज़ किया है। बाद में हमें आधा चम्मच कसूरी मेथी को हाथों से रब करते हुए इस करी में डाल देना है और उसके बाद थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया इसमें हमें डाल देना है। अब हमें इन सारी चीज़ों को हमारे राजमा करी में अच्छे से मिक्स कर देना है और मिक्स करने के बाद इन सारे मसाले के फ्लेवर हमारे राजमे में आ जाने के लिए इस राजमा करी को हमें लो फ्लेम पर ढककर पूरे पाँच मिनट तक पकाना है। यहाँ पर पाँच मिनट हो गए हैं और पाँच मिनट के बाद आप देख सकते हो हमारी राजमा करी एकदम ठीक हो गई है और इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आ गया है और राजमा करी की खुशबू भी बहुत ही अच्छे से आ रही है। और यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा राजमा बहुत ही अच्छे से पक चुका है। तो यहाँ पर हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और हमारी राजमा करी एक सर्विंग बाउल में निकालेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो एकदम परफेक्ट पंजाबी स्टाइल में हमारा राजमा करी मसाला यहाँ पर रेडी हो गया है। और इस राजमा करी मसाले को बनाना भी बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इस राजमा करी मसाले के ऊपर हम डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। तो यहाँ पर हमारा राजमा करी मसाला रेडी हो गया है। और ये राजमा करी मसाला आप रोटी के साथ, फुलके के साथ या चावल के साथ भी खा सकते हो, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इस रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और अगर आपको मेरा राजमा करी मसाला रेसिपी पसंद आई हो तो इस रेसिपी को लाइक कीजिए और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो फिर से मिलेंगे एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।